दोस्तों, एक pdf को मल्टीपल pdf में स्प्लिट करना हो या मल्टीपल pdf को एक pdf के अंदर कंबाइन करना हो, इन सब के लिए आप एक software इस्तेमाल कर सकते हैं जिसका नाम है Wondershare PDFelement. जी हाँ दोस्तों, Wondershare PDFelement के जरिए आप pdf के अंदर वाटरमार्क ऐड कर सकते हैं या फिर pdf को आप आसानी से एडिट कर सकते हैं। साथ ही में आप pdf को Word में कन्वर्ट करना चाहते हैं या Excel में या PowerPoint में, ये भी आप कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, और इस Wondershare PDFelement के ढेर सारे फीचर्स आपको यहाँ पे फ्री मिलने वाले हैं। तो अगर आप इंटरेस्टेड हो इस software के बारे में जानने के लिए तो मैं सतीश आप सबका स्वागत करता हूँ कंप्लीट Technology चैनल पे। ये वीडियो एंड तक देखिएगा। Let's begin. तो जैसे कि मैंने इंट्रो पार्ट में आपसे कहा कि हम Wondershare PDFelement की डिटेल इंफॉर्मेशन यहाँ पे जानने वाले हैं, तो डिस्क्रिप्शन में मैंने एक लिंक दी है, वहाँ पे क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का पेज आएगा दोस्तों, और यहाँ पे आपको फ्री डाउनलोड बटन दिखाई दे रहा है। यहाँ से आप इसे फ्री में डाउनलोड कर सकते हैं और ढेर सारे फ्री फीचर्स यहाँ पे मिलेंगे आपको। कौन कौन से फ्री है, कौन कौन से पेड है, वो आप पता चल जाएगा जब आप यूटिलाइज करोगे, लेकिन ढेर सारे फ्री फीचर्स यहाँ पे आपको मिल जाएंगे। तो जैसे आप Wondershare PDFelement download और इंस्टॉल और रन करोगे तो आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा, जहाँ पे रिसेंट फाइल्स यानी कि मैंने जो फाइल्स एक्सेस की वो यहाँ पे दिखाई देगी सारी pdf files. और आ, अगर आप किसी भी pdf को एडिट करना चाहते हैं क्विकली तो ये क्विक टूल्स यूज कर सकते हैं। यहाँ पे एडिट आपको पहला ऑप्शन दिखाई दे रहा है, दूसरा ऑप्शन आपको यहाँ पे कन्वर्ट मिल रहा है। आप ढेर सारी pdf को यहाँ पे Word, Excel, PowerPoint में कन्वर्ट कर सकते हैं, या फिर आप pdf के अंदर के कंटेंट को रीड करना चाहते हो तो OCR फीचर इस्तेमाल कर सकते हैं, या pdf को कंबाइन करना चाहते हो तो आप कंबाइन वाला ऑप्शन यूज कर सकते हैं, और सभी एक्शंस एक साथ करना चाहते हो तो ये बैच प्रोसेस वाला ऑप्शन आप यूज कर सकते हैं। तो फिलहाल मैं यहाँ पे एडिट में आपको सबसे पहले दिखाऊंगा कि हम pdf को एडिट कैसे करते हैं। तो जैसे आप यहाँ पे एडिट ऑप्शन पे क्लिक करते हो, यहाँ पे आपको pdf सिलेक्ट करना है, ओपन कर लेना है। pdf को आप यहाँ से ओपन कर सकते हैं। अब आपके सामने यहाँ पे एक pdf आ चुका है, इसमें मैं एग्जिस्टिंग कंटेंट को एडिट करना चाहता हूँ तो यहाँ पे डायरेक्टली एडिट ऑल ऑप्शन मिल जाता है, या फिर एडिट टैब में भी एडिट ऑल ऑप्शन यहाँ पे एक्टिवेट रहता है। तो एडिट टैब पे क्लिक करते ही यहाँ पे आपके सामने दिखाई दे रहा है अलग अलग बॉक्स आ रहे हैं। तो मैं जिसको भी एडिट करना चाहता हूँ, यहाँ पे एप्लीकेशन फॉर्म वाला जो कंटेंट है मैं हटा के कुछ और लिखना चाहता हूँ तो मैं इसे डिलीट कर दूंगा। ओके, और यहाँ पे मैं लिख सकता हूँ, तो मैंने यहाँ पे इस तरह के कंटेंट ऐड कर दिए है। तो यहाँ पे मैंने कुछ और कंटेंट लिख दिया है, वहाँ पे एप्लीकेशन फॉर्म नाम था, यहाँ पे एंट्रेंस फॉर्म मैंने लिख दिया। तो आप इस तरह से कंटेंट यहाँ पे आसानी से एडिट कर सकते हैं। आप टेक्स्ट ऐड करना चाहते हैं तो आप यहाँ पे और कुछ टेक्स्ट ऐड करना चाहते हैं खुद से, तो यहाँ पे ऐड टेक्स्ट ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा है ऊपर, ये देखिए, राइट। तो यहाँ पे मैं क्लिक करता हूँ, यहाँ पे मैं क्लिक करूंगा और यहाँ पे मैं लिखना चाहता हूँ सपोज, तो इस तरह से मैंने यहाँ पे फॉर्म नंबर भी ऐड कर दिया। तो यहाँ पे हम एग्जिस्टिंग pdf में टेक्स्ट भी ऐड कर सकते हैं। आपको कोई इमेज ऐड करना है, ऐड इमेज बटन पे क्लिक कीजिए। आपके पास डेस्कटॉप पे कोई इमेज पड़ी है, जैसे एग्जांपल के लिए मैं डेस्कटॉप पे जा रहा हूँ, मेरे पास ये इमेज है, मैं इसे ओपन करता हूँ। ये बहुत बड़ी इमेज है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। इस इमेज की आप साइज़ भी यहाँ से कम कर सकते हैं।
तो अभी आप देख सकते हैं यहाँ पे इस इमेज को मैंने प्रॉपरली प्लेस कर दिया है और हम इंस्टाग्राम पे भी एक्टिवेट है अभी, तो आप चेक कर सकते हैं इंस्टाग्राम भी दोस्तों। ओके, अब इमेज ऐड करने के बाद इस इमेज के ऊपर कोई लिंक मैं ऐड करना चाहता हूँ तो ऐड लिंक बटन यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है, इस पर क्लिक कीजिए और आप इसे इस तरह से ड्रैग करके रेक्टेंगल सेलेक्ट कीजिए। अब यहाँ पे आप लिंक दे सकते हैं। जैसे आप लिंक क्या देना चाहते हैं, आप इसी pdf में से सपोज कोई पेज पे लिंक देना चाहते हैं, ज़्यादा पेजेस है तो वो दे सकते हैं, या फिर आप कोई यूआरएल यहाँ पे दे सकते हैं, जैसे आपके पास तो वो यूआरएल आप यहाँ पे टाइप कर सकते हैं, या फिर आप कोई दूसरी फाइल का लिंक भी यहाँ से आप दे सकते हैं और अप्लाई बटन पे क्लिक करो, ये लिंक यहाँ पे अप्लाई हो जाएगी। इसके अलावा आप यहाँ पे वाटरमार्क ऐड कर सकते हैं, आप हेडर एंड फुटर ऐड कर सकते हैं। यहाँ पे ऑप्शंस दिए हैं, बस आपको क्लिक करना है, ऐड वाटरमार्क पे क्लिक करना है और यहाँ पे वाटरमार्क आपको टेक्स्ट चाहिए या फाइल चाहिए वो आप चूज कर सकते हैं कि भाई कोई फाइल का वाटरमार्क मुझे देना है तो आप यहाँ पे डायरेक्टली फाइल भी सिलेक्ट कर सकते हैं। जैसे आपको कोई लोगो वाटरमार्क देना है तो मैं यहाँ पे लोगो सिलेक्ट कर लेता हूँ। जैसे मैंने ये लोगो सिलेक्ट कर लिया है, अब ये लोगो कैसा रहना चाहिए, जीरो डिग्री रोटेशन इसका, तो जीरो डिग्री कर लिया। चलो इसकी साइज़ मुझे बहुत कम करनी है, टेन परसेंटेज करनी है, टेन परसेंटेज। और यहाँ पे आप लोगो देख सकते हैं बहुत ही छोटा आ चुका है। और मैं चाहता हूँ इसको टॉप लेफ्ट कॉर्नर में रखूँ तो मैं ये भी कर सकता हूँ। यहाँ पे देखिए टॉप लेफ्ट कॉर्नर में ऊपर उसे प्लेस कर दिया और अप्लाई बटन क्लिक करते ही ये यहाँ पे अप्लाई हो जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये लोगो यहाँ पे आ चुका है। ऐसे आप वाटरमार्क ऐड कर सकते हैं या फिर एक ही लोगो बहुत सारे पेजेस के ऊपर आप ऐड कर सकते हैं। इसके अलावा आप यहाँ पे हेडर एंड फुटर भी ऐड कर सकते हैं। वैसे ही आप सेम जैसे मैंने लोगो ऐड किया वैसे ही यहाँ पे same content header and footer के लिए आप ऐड कर सकते हैं। और हाँ, इस pdf में से कोई कंटेंट आपको डिलीट करना है, जैसे ये फोटो और सिग्नेचर आपको यहाँ पे रखना नहीं है तो आप एडिट ऑल बटन पे क्लिक करो, यहाँ पे क्लिक करो, इस फोटो पे डिलीट करो, यहाँ पे सिग्नेचर बॉक्स पे क्लिक करो, ये डिलीट करो। आसानी से आप कंटेंट इरेज भी कर सकते हैं। तो ये हो गया एडिटिंग के बारे में। अब हम देखते हैं इसके ऊपर हम कमेंट कैसे कर सकते हैं, यानी कि एनोटेशन कैसे कर सकते हैं। तो यहाँ पे ऊपर आपको कमेंट टैब दिया है दोस्तों। कमेंट टैब में यहाँ पे सबसे पहले तो हाईलाइटर आपको दिया है। इस हाईलाइटर की मदद से आप कोई चीज़ को हाईलाइट करना चाहते हो तो आप इस तरह से हाईलाइट कर सकते हैं, या फिर आप चाहते हैं नहीं हाईलाइटर नहीं, मैं रेक्टेंगल ड्रॉ करना चाहता हूँ तो यहाँ पे रेक्टेंगल शेप भी आपको मिल जाता है और आप इसे रेक्टेंगल में इस तरह से ड्रॉ करके रख सकते हैं। या फिर किसी का ध्यान इसके ऊपर जाए तो यहाँ पे जाओ और एरो ले लो और ड्रैग करो इस तरह से, राइट। इस तरह से आप चीज़ें कर सकते हैं और ढेर सारी चीज़ें और भी है इस कमेंट में, अलग अलग एनोटेशंस आप यहाँ से दे सकते हैं, आप ज़रूर चेकआउट कर लेना इसे दोस्तों। इसके बाद हम देखते हैं कि अब इस pdf को हम convert कैसे करेंगे। तो यहाँ पे Convert टैब आपको ऊपर दिया है। Convert टैब में आप इसे Word में Convert कर सकते हैं, Excel में कर सकते हैं, या पीपीटी में चाहिए तो पीपीटी में Convert कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे Word पे क्लिक कर देता हूँ। तो जैसे आप टू Word पे क्लिक करोगे तो आपके सामने ये Convert का पॉपअप आ जाएगा, जिसमें आपको मिल जाएगा ये ऑप्शन कि भाई Word या फिर Excel या फिर किस में आप Convert करना चाहते हैं, आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पे फाइल का नाम रहेगा और यहाँ पे ओके करते ही ये Convert हो जाएगा और आपके सामने ये फोल्डर में ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं फॉर्म DOCX मतलब ये फाइल यहाँ पे डॉक्स में कन्वर्ट हो चुकी है इस तरह से। हाँ, ये जो कन्वर्जन फीचर्स है ये पेड है, अगर आप यहाँ पे इसे कन्वर्ट करते हो तो इनका वाटरमार्क आ जाता, लेकिन अगर आप इनका software परचेस कर लेते हो तो यहाँ पे वाटरमार्क नहीं आएगा। हाँ, लेकिन ढेर सारे फीचर्स यहाँ पे आपको वो फ्री में अवेलेबल करके दे रहे हैं और कुछ फीचर्स यहाँ पे पेड भी है। तो अब हम देखते हैं कि pdf को अलग अलग पेज में हम कैसे स्प्लिट कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने एक दूसरा pdf यहाँ पे ओपन कर लिया है जिसके ऊपर ज़्यादा पेजेस है और मैं पेज टैब पे क्लिक करूंगा। यहाँ पे चार पेजेस दिखाई दे रहे हैं, तो मैंने स्प्लिट करना चाहता हूँ तो मैं स्प्लिट टैब पे क्लिक करूंगा। जैसे मैं स्प्लिट टैब पे क्लिक करूंगा, यहाँ पे एक डायलॉग बॉक्स आ रहा है, ये पूछ रहा है कि भाई आपको स्प्लिट कैसे करना है, एक एक पेज स्प्लिट करना है या दो दो पेजेस स्प्लिट करना है। तो आप यहाँ पे वो डिसाइड कर सकते हैं और जैसे आप यहाँ पे ओके बटन पे क्लिक करोगे तो ये चारों पेजेस आपको दो डॉक्यूमेंट में डिवाइड होते दिखाई देंगे। ये आपको दिखाई दे रहा है ना, पार्ट वन पार्ट टू, क्योंकि यहाँ पे चार पेजेस है, पहले पहले pdf में दो पेजेस, दूसरे pdf में दो पेजेस, इस तरह से ये डिवाइड हो जाएगा। अब हम देखते हैं कि भाई हम pdf को कंबाइन कैसे करते हैं। तो उसके लिए यहाँ पे टूल्स में आपको एक ऑप्शन दिया है कि भाई pdf को आप यहाँ पे कंबाइन कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे कंबाइन बटन पे क्लिक करूंगा। जो pdf आपको कंबाइन करना है, जो हमारा पहला एग्जिस्टिंग pdf है वो तो आ गया है यहाँ पे, और कोई pdf आप यहाँ पे ऐड करना चाहते हो तो ऐड फाइल पे क्लिक करो और ऐड फाइल पे क्लिक करने के बाद यहाँ से आप pdf सिलेक्ट कर सकते हैं। मुझे सपोज यहाँ पे ये दो और pdf इसमें ऐड करने हैं तो मैंने ऐड कर दिए। तो यहाँ पे जो टोटल pdf हो गए हैं दिखाई दे रहे तीन और उसके टोटल पेजेस हो गए छः, राइट, पेज काउंट दिखाई दे रहा है। यहाँ पे 20 MB तक आप फ्री में pdf को कंबाइन कर सकते हैं। 20 MB और 3 फाइल्स फ्री में कंबाइन हो जाती है और ये कंबाइन करने के बाद आपको दिखाई दे रहा है एक Combine PDF डॉट नाम की एक फाइल यहाँ पे ओपन हो चुकी है और आप यहाँ पे पेज पे क्लिक करो, एक मिनट में आपको पता चलेगा। देखिए पहले चार ही पेज थे इसमें और ये दो पेजेस भी ऐड हो चुके हैं। तो इस तरह से आप आप कंबाइन भी कर सकते हैं। अब हम देखते हैं इसके अंदर OCR फीचर। तो यहाँ पे देखिए टूल्स में जाइए, OCR एक ऑप्शन आपको मिल रहा है। यहाँ पे इस pdf के ऊपर जितने भी कंटेंट है वो उसे रीड कर लेगा। यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है स्कैन टू एडिटेबल टेक्स्ट, ये सभी का सभी स्कैन कर लेगा और एडिटेबल टेक्स्ट में कन्वर्ट कर लेगा। यहाँ पे आपको लैंग्वेज चूज करना है, कौन सी लैंग्वेज का है। यहाँ पे आपको ढेर सारे और भी लैंग्वेजेस मिल रहे हैं, यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। सभी पेजेस को करना है या करंट पेज को करना है। मेरे पास फिलहाल इस pdf में एक ही पेज है तो मैं करंट पेज ले रहा हूँ और यहाँ पे अप्लाई बटन पे क्लिक करूंगा। जैसे मैंने अप्लाई किया, यहाँ पे आप देख सकते हैं OCR is processing. तो इस pdf में जितने भी कंटेंट है वो पूरे के पूरे रीडेबल फॉर्मेट में आ चुके हैं। और तो इस तरह से OCR फीचर की मदद से इस pdf के ऊपर के पूरे के पूरे कंटेंट आप रीड करके कॉपी करके कहीं भी, भी पेस्ट कर सकते हैं। उसके अलावा ढेर सारे ऑप्शंस भी यहाँ पे आपको इस PDFelement में मिलने वाले हैं। साथ में आप यहाँ पे pdf को प्रोटेक्ट भी कर सकते हैं, मतलब इस pdf को मैं पासवर्ड सेट करना चाहता हूँ सेट पासवर्ड में जाऊंगा, यहाँ पे आपको ओपनिंग पासवर्ड रखना है, परमिशन पासवर्ड रखना है, अलग-अलग पासवर्ड के यहाँ पे ऑप्शंस मिल रहे हैं। जैसे मैं ओपनिंग पासवर्ड ही रखना चाहता हूँ तो भाई कोई भी इस pdf को ओपन करेगा तो भाई उसके लिए पासवर्ड आना चाहिए। तो यहाँ पे 128 इंक्रिप्शन मैं सेट कर रहा हूँ। तो अब मैंने ओपनिंग इंक्रिप्शन सेट कर दिया। अब इस pdf को मैं दोबारा ओपन करने जाऊँगा तो ये मुझे पासवर्ड पूछेगा दोस्तों। तो इस तरह से Wondershare PDFelement में ढेर सारे फीचर्स है जो आप चेक कर सकते हैं। कुछ फीचर्स यहाँ पे फ्री है, कुछ फीचर्स यहाँ पे पेड है। अगर यहाँ पे वाटरमार्क आ रहा है तो समझ जाना कि भाई उसका आपको परचेस करना पड़ेगा Wondershare एलिमेंट, और जो जो फ्री फीचर्स है आप उसका बेनिफिट उठा सकते हैं। तो ये वीडियो में मैंने इस प्रोडक्ट के बारे में आपको इन्फॉर्मेशन दे दी है, आपको अच्छी लगी होगी उम्मीद करता हूँ। तो कैसे लगा दोस्तों ये Wondershare PDFelement software के बारे में डिटेल इन्फॉर्मेशन का वीडियो? डेफिनेटली आपको पसंद आया होगा। डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दिए, चेकआउट जरूर करना। साथ ही में मेरे जितने भी चैनल है उनकी भी लिंक डिस्क्रिप्शन में दी है, जरूर चेकआउट कीजिए अगर आप कुछ नया सीखना चाहते हैं तो। मिलूंगा कुछ और इंटरेस्टिंग वीडियो के अंदर, तब तक के लिए अपना ख्याल रखना, सीखते रहना, लोगों को सिखाते रहना। Bye bye.